बॉलिवुड अभिनेता गोविन्दा के पैर में गोली लग गई है गोविन्दा के पास लाइसेंसी रिवॉल्वर है खबरों की माने तो घटना सुभा करीब पांच बजे की है गोविन्दा सुभा कही जाने के लिए निकल रहे थे तभी ये हादसा हो गया कहा जा रहा है कि वह अपनी रिवॉल्वर साफ कर रहे थे तभी मिस फायर हो गया अभ एक्टर को अस्पताल में भरती कराया गया है अभिनेता की हालत अभी स्थिर बताई जा रही है रिपोर्ट्स के मताबिक गोविन्दा को आईसीउ में रखा गया है आपको बता दे कि बॉलिवुड एक्टर और शिफ सेना लीडर गोविन्दा को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है उन्हें अपनी ही रिवॉल्वर से पैर में गोली लगी जिसकी बाद उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया गटना मंगलवार सुभा पांच बजे की बताई जा रही है पुलीस अब इस मामले की जाच में जुट गई है पुलीस का कहना है कि गोविन्दा की बंदू को कबजे में ले लिया गया है और मामले की गहराई से जाच की जा रही है फिलहाल गोविंदा के पैर से काफी खून बह गया है जिससे उनकी हालत खराब बताई जा रही है डिगरी हालत को देखते हुए फिलहाल उन्हें अंधेरी के क्रिटी केर अस्पताल में भरती कराया गया है रिपोर्ट्स के मुताबिक जिस वक्त ये हाथसा हुआ गोविंदा घर पर अकेले थे वह बाहर जान की तैयारी कर रहे थे और अपने लाइसेंसी रिवॉल्वर को साफ कर रहे थे तब ही अचानक गलती से गोली चल गई और वो जखमी हो गए बताया जा रहा है कि गोविंदा ने पास में ही रह रहे अपने रिष्टेदानों को कॉल किया और उन्होंने मौके पर पहुँच कर उन्हें अस्पताल पहुँचाया अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें